रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट। गेहूं की फसल में लगी आग, दमकल ने समय पर पहुंचकर आग पर पाया काबू, फसल जलकर हुई राख। तहसील के मंडला गांव में अज्ञात कारणों से किसान के गेहूं की खड़ी फसल में आग लग गई। देखते ही देखते आग ने रौद्र रूप धारण कर लिया। जब तक लोग बुझाने दौड़े तब तक काफी हिस्सा फसल का जल चुका था। सूचना पहुंची दमकल को तो दमकल ने आग बढ़ाने से रोका, तब तक किसान की पूरी फसल जलकर राख हो चुकी थी। यदि समय रहते आग पर काबू ना पाया जाता तो आसपास के खेत भी आग की चपेट में आ जाते, जिससे किसानों को भारी नुकसान हो सकता था। मंडला निवासी किसान बाबूलाल पिता गंगाराम एवं मुन्नीबाई पति गंगाराम ने बताया, हमारे पास इतनी ही जमीन थी, हमने इसमें एक बोरा गेहूं बोया था जिसकी फसल पूरी तरह से जलकर नष्ट हो गई। सूचना पर हल्का पटवारी ने मौके पर पहुंचकर मुआयना किया, पंचनामा आदि बनाकर ताकि शासन को सहायता किसान को मिल सके। बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट। बमीठा से हमारे संवाददाता अशोक नामदेव की रिपोर्ट। नारायण ललार में रामकथा के बाद भंडारा में क्षेत्रीय लोग पहुंचे। पन्ना टाइगर रिजर्व पन्ना ललार के पास दुर्गम पहाड़ियों के बीच प्राकृतिक अद्भुत मनमोहक नारायण के सिद्ध क्षेत्र स्थल पर सिद्ध देव धाम में क्षेत्रीय लोगों की मन की मुराद पूरी होती है। इस कारण से क्षेत्रीय लोगों की आस्था जुड़ी है। सिद्ध देव धाम पन्ना टाइगर रिजर्व पार्क, पार्क के अंदर जाने के बाद क्षेत्रीय लोगों ने साल में एक बार दर्शन की मंजूरी पार्क द्वारा दी जाती है। इस साल शनिवार को सिद्ध देव धाम नारायण में रामकथा एवं क्षेत्रीय लोगों के भंडारे की अनुमति मिली थी। विशाल भंडारे में हजारों लोगों ने शामिल होकर प्रसाद ग्रहण किया। सिद्ध देव धाम में बहुत विशेषता है। दुर्गम पहाड़ियों में कई किलोमीटर तक पानी नहीं है, लेकिन सिद्ध धाम में मंदिर के नीचे से प्राकृतिक जलधारा निकलती है जो अपने आप में मिसाल है। लोगों का कहना है इस सिद्ध देव धाम में बेलपत्ती के पेड़ की जड़ से जलधारा बहती थी, अब पेड़ गिर जाने से मंदिर के नीचे से जलधारा बहती है।